आदे, आदेश गुप्ता जी आ, मेरे साथ हैं, बातचीत करते हैं उनसे। सबसे पहले ये जो कि एमपी pravesh verma ने सुंदर नगरी में बयान दिया एक कम्युनिटी के खिलाफ, बयान से पूरी बीजेपी, आप सहमत हैं, असहमत हैं या क्या?
भारतीय जनता पार्टी कभी भी किसी समुदाय विशेष को कभी दोषी ठहराने का सवाल ही नहीं होता है। भारतीय जनता पार्टी सदैव ही जो समुदाय, जो भी व्यक्ति अपराधी है, वो किसी भी समुदाय का हो, और अगर उसने अपराध किया है, उसने दंगे किए हैं और दंगे कराने में वो दोषी है, रहे हैं, शामिल रहे, उनके खिलाफ हमेशा कदम उठाया जाए, कार्रवाई की जाए, उनको सजा दी जाए और उनका उनका जरूर सोशल बाइकाट होना चाहिए। जो लोग अपराध करते हैं, जो लोग दंगे फैलाते हैं, ये समाज के वो लोग हैं जो समाज के अंदर एक बीमार मानसिकता के लोग हैं, जिनका, जिनकी पहचान होके उनका बाइकाट होना बहुत जरूरी है।
तो पुलिस ने एफआईआर कर लिया है, उनका इशारा किस तरफ था, किसकी बाइकआउट की वो बात कर रहे हैं? कि कह रहे हैं कि आ, सब्जी मत खरीदिए रेहड़ी पटरी से, उनके जो सामान है वो मत खरीदिए, किसकी बात वो कर रहे हैं?
देखिए, अब जो बात उन्होंने कही उसको मैं कैसे डिफाइन कर सकता हूँ, उसको तो वही करेंगे डिफाइन, लेकिन मैंने अपनी बात स्पष्ट कर दी है। भारतीय जनता पार्टी किसी भी रूप में किसी समुदाय के खिलाफ बात नहीं करती है। जो अपराधी उनको बख्शा नहीं जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की नीति हो या योगी आदित्यनाथ जी की, भारतीय जनता पार्टी की, किसी भी सरकार की, दंगाइयों को नहीं बख्शा जाएगा, दंगे कराने वालों को नहीं बख्शा जाएगा और जो निशाना बनाते हैं परिवारों को, बच्चों को, उनको नहीं बख्शा जाएगा।
अच्छा, एक तरफ आम आदमी पार्टी कहती है और कि इस तरफ देवी देवताओं के बारे में उस पर बयान पर बड़ा बखेड़ा खड़ा कर दिया गया, और अब इस पे कह रहे हैं कि आपका ये, आपका ये मत है, पार्टी का नहीं है, तो फिर आखिर पार्टी लाइन क्या है इस पर?
देखिए, पार्टी लाइन हमेशा ही उन्होंने जो विचार रखे होंगे, मुझे उस विचारों के बारे में इतना स्पष्ट नहीं है, लेकिन मुझे इतना पता है कि भारतीय जनता पार्टी हमेशा स्पष्टता के साथ अपनी बात रखती है।
बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। तो ये थे आदेश गुप्ता जो साफ तौर पर कह रहे हैं कि वो दरअसल उन्होंने किसी खास विशेष समुदाय के बारे में नहीं कहा था। हाँ, इतना जरूर कहा था कि जो लोग आपराधिक प्रवृत्ति का काम कर रहे हैं उनके खिलाफ जो कार्रवाई किया और उन्होंने के लिए वो अपील की है, और साफ तौर पर उन्होंने इन चीज़ों के बारे में बताया।